Hello dear students, my name is Rajkumar Kumawat. Welcome to my YouTube channel. Today we will study about division. आज हम division पढ़ेंगे, यानी vibhajan करना या बंटवारा करना। Division मीन्स क्या होता है? vibhajan करना या बंटवारा करना। सबसे पहले डेफिनेशन पढ़ेंगे। देखिए definition, division is splitting into equal parts और groups. It is the result of fair sharing.
यह बराबर भागों और समूहों में विभाजित करने की प्रक्रिया है।
ओके स्टूडेंट्स, सिंबल्स क्या होता है इसका? सिंबल क्या होता है इसका? ये, और इस तरीके से भी इसको दर्शा सकते हैं, ये इसके सिंबल है। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद में हम देखेंगे टर्म्स। टर्म्स क्या होती है? इसमें कुछ टर्म्स यूज होती है division में। पहली है डिवाइडेंड, दूसरी है डिविजर, थर्ड कोसेंट, फोर्थ है रिमाइंडर। डिवाइडेंड मीन्स होता है भाज्य, और डिवाइजर मीन्स क्या होता है? भाजक। कोसेंट मीन्स होता है भागफल, और रिमाइंडर मीन्स होता है शेषफल। ओके स्टूडेंट्स, भाज्य क्या होता है? जिस नंबर में हम भाग देते हैं वो क्या होता है? भाज्य होता है। और जिस नंबर का हम डिवाइड करेंगे या जिस नंबर से हम भाग देंगे किसी नंबर में, वो होता है भाजक डिवाइजर। और जो हमें रिजल्ट प्राप्त होता है वो बोलेंगे कोसेंट या भागफल। और जो शेष रह जाता है डिवाइड करने के बाद में रिमाइंडर, उसको क्या बोलेंगे? शेषफल। ओके स्टूडेंट्स, अब कुछ प्रॉपर्टीज है इसकी, उसके बारे में देखेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, प्रॉपर्टीज है, फर्स्ट है रिपीटेशन ऑफ सब्ट्रैक्शन, यानी कि division में हम सब्ट्रैक्शन का यूज भी करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, सेकंड है zero divided by any number is equal to zero. It means होता है किसी भी नंबर में, it means होता है जीरो में किसी भी नंबर का भाग देने पर क्या आता है? जीरो ही रिजल्ट आता है। ओके स्टूडेंट्स, थर्ड प्रॉपर्टीज है any number divided by one is equal to same number, यानी किसी भी नंबर में जब हम वन, यानी किसी भी नंबर में जब हम वन का डिवाइड करेंगे तो वही सेम नंबर हमें प्राप्त होगा। जैसे हम थ्री में वन का डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, थ्री प्राप्त होगा हमें, यानी वही सेम नंबर हमें प्राप्त हो गया। उसके बाद में है next properties, any number divided by zero is equal to infinity. ये इन्फिनिटी का साइन होता है। किसी भी नंबर में जब आप जीरो का डिवाइड करोगे ना तो रिजल्ट क्या आएगा, हमेशा इन्फिनिटी आएगा। यानी जैसे फोर में जी, जैसे फोर में जीरो का आप डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, इन्फिनिटी आएगा। Okay students, I hope you got it. आपको ये प्रॉपर्टीज, डेफिनेशन, सिंबल और टर्म्स अच्छी तरीके से समझ में आ गए हैं। अब एक एग्जाम्पल के थ्रू हम इनको समझने का प्रयास करेंगे, तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखना है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स एक एग्जाम्पल सोल्व करेंगे, उससे हमें division अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए एक एग्जाम्पल है, जैसे नाइन डिवाइडेड बाई टू, या इसको इस तरीके से भी आप राइट कर सकते हैं, नाइन डिवाइडेड बाई टू, इसको ऐसे भी राइट कर सकते हैं और इस तरीके से भी राइट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, या इसको फ्रैक्शन की तरह भी आप राइट कर सकते हैं ऐसे। और एक तरीका और होता है इसको राइट करने का, जैसे इस तरीके से भी आप राइट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो सोल्व करेंगे इसको। सोल्व स्टूडेंट इस तरीके से ही हम करेंगे इसको। तो टू से डिवाइड करेंगे, यानी कि नाइन डिवाइडेड बाई टू। तो स्टूडेंट्स हमें टू की टेबल यहाँ बोलनी है, नाइन से अबव नहीं जाना चाहिए, यानी कि नाइन से ऊपर नहीं जाना चाहिए। नाइन या नाइन के ठीक नीचे नंबर आ सकता है, नियरेस्ट नंबर आपको नाइन का लेना है। तो देखिए टू फोर या एट होता है, टू थ्री या सिक्स होता है, लेकिन ये नाइन से बहुत ज़्यादा छोटा है, तो नाइन के नियरेस्ट लेना तो टू फोर या एट होता है, इसलिए हम क्या लेंगे, एट लेंगे। तो जितनी बार टेबल्स बोला है वो तो यहाँ आएगा, यानी कि टू फोर या एट, तो एट यहाँ राइट करोगे। ओके स्टूडेंट्स, अब हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करनी है, हमें सब्ट्रैक्शन करना है। क्या करना है स्टूडेंट्स, सब्ट्रैक्शन करना है। तो देखिए nine minus eight is equal to one, we write one in down side. Okay students, हमने एक नीचे रख दिया। अब स्टूडेंट देखिए आगे कोई नंबर नहीं है, it means हमारा जो division है वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब देखेंगे स्टूडेंट्स ये नाइन क्या होता है, नाइन होता है डिवाइडेंड, क्या होता है, डिवाइडेंड। और ये टू क्या होता है, ये होता है डिवीजर, क्या होता है, डिवीजर। और ये फोर होता है कोसेंट, क्या होता है, कोसेंट मीन्स क्या होता है, भागफल होता है। और ये वन क्या आ गया, ये आ गया रिमाइंडर, क्या आ गया, रिमाइंडर। ओके स्टूडेंट्स, आप समझ गए होंगे, ये नाइन है डिवाइडेंड यानी भाज्य, यहाँ पे टू है वो डिवाइजर है यानी भाजक है, और फोर क्या है, कोसेंट यानी कि भागफल है और ये वन क्या है, ये है रिमाइंडर। रिमाइंडर मीन्स क्या होता है, शेषफल है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब एक नेक्स्ट एग्जाम्पल से और समझने का प्रयास करेंगे। 56 divided by 4। Okay students, तो आप सबसे पहले इस तरीके से राइट करना और यहाँ इसके अंदर 56 राइट करना है और बाहर क्या करना है, 4 राइट करना। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद में आपको 4 का डिवाइड करना है 56 में। देखो स्टूडेंट्स, पहली डिजिट में भी 4 का डिवाइड हो रहा है क्योंकि जो पहली डिजिट है वो 4 से हमेशा क्या होनी चाहिए, ग्रेटर देन होनी चाहिए। तो देखिए 4 से ये 5 क्या है, बड़ा है, इसलिए क्या है, 4 का डिवाइड हो सकता है 5 में। तो 4 वन जा 4। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद में हम करेंगे सब्ट्रैक्शन। तो 5 minus four is equal to one. Okay students, अब देखो 1 में तो डिवाइड हो नहीं रहा, तो क्या करेंगे, नेक्स्ट डिजिट भी नीचे राइट करेंगे, नेक्स्ट डिजिट भी नीचे राइट करेंगे। तो यहाँ क्या हो गया, अब 16 हो गया। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए इस 16 में 4 का डिवाइड करोगे, क्या करोगे स्टूडेंट्स, 16 में 4 का डिवाइड करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो देखिए 4 4 या 16 होता है, 16 के इक्वल आ रहा है तो यहाँ राइट कर सकते हैं। तो जितनी बार टेबल बोली वो राइट यहाँ करेंगे 4 और 16 यहाँ आ गया 16 के नीचे। ओके स्टूडेंट्स, अब क्या करेंगे, अब सब्ट्रैक्शन करेंगे। 16 minus sixteen is equal to zero. Next कोई नंबर नहीं है आगे, तो स्टूडेंट्स ये हमारा division क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब देखिए इसको तो बोलोगे आप डिवाइडेंड, ये है डिवाइजर और ये है कोसेंट और ये क्या है, remainder. Okay students, dividend means होता है भाज्य, डिविजर मीन्स होता है भाजक और कोसेंट मीन्स होता है भागफल और रिमाइंडर मीन्स शेषफल। तो शेषफल हमें क्या प्राप्त हुआ है, 0, और कोसेंट यानी भागफल क्या हुआ है, 14। तो आंसर क्या आ गया, 14। इसको आंसर भी बोलेंगे students. Okay students, I hope you got it. आपको division अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसको शेयर कीजिए। Thank you.